नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे 20 inch आटा चक्की के बारे में। जैसे कि 20 inch आटा चक्की आपको एक घंटे में कितना आटा निकाल के देती है 20 inch आटा चक्की चलाने के लिए आपको कितने hpमोटर की आवश्यकता पड़ती है। और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि 20 inch आटा चक्की लगवाने के लिए आपको कौन कौन से सामान की आवश्यकता पड़ती है और 20 inch आटा चक्की लगवाने के लिए आपका टोटल कुल कितना खर्च आएगा। और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि 20 inch आटा चक्की आपको बिजनेस के लिए लेना चाहिए या नहीं। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, फुल वीडियो वॉच करें, तभी आपको हर एक जानकारी अच्छी तरह से समझ में आएगी। साथ ही हम ये भी जानेंगे कि बीस inch आटा चक्की एक घंटे में कितनी बिजली खर्च करती है। चलिए तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि बीस inch आटा चक्की चलाने के लिए आपको कौन कौन से सामान की आवश्यकता पड़ती है। बीस inch आटा चक्की लगवाने के लिए सबसे पहले आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की आटा चक्की की जरूरत पड़ती है। चलिए तो हम ये जानते हैं कि आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की आटा चक्की की जरूरत क्यों पड़ती है। आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की आटा चक्की की जरूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि बिजनेस में हमारी आटा चक्की अधिक से अधिक समय तक चलाई जाती है, जिससे कि आपकी आटा चक्की कभी ख़राब ना हो, इसलिए आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की आटा चक्की की जरूरत पड़ती है। दूसरे नंबर पर आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की मोटर की जरूरत पड़ती है।
हमें
मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की मोटर की जरूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि मोटर की मदद से ही हमारी आटा चक्की चलाई जाती है, जिसके कारण कि आपकी मोटर कभी ख़राब ना हो या जले फूके ना, इसलिए आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की मोटर की आवश्यकता पड़ती है। तीसरे नंबर पर आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की चक्की बेल्ट की जरूरत पड़ती है, क्योंकि चक्की बेल्ट की मदद से ही हमारी आटा चक्की चलाई जाती है, इसलिए आपको मजबूत और अच्छी क्वालिटी के चक्की बेल्ट की आवश्यकता होती है। चौथे नंबर पर आपको एक मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी के स्टार्टर की आवश्यकता होती है, क्योंकि स्टार्टर की मदद से ही हमारी आटा चक्की की मोटर चलाई जाती है। पाँचवें नंबर पर आपको एक मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की थ्री फेस वायर की आवश्यकता पड़ती है। अगर आप ये आटा चक्की बिजनेस के लिए लेना चाहते हैं तो आपको छठवें नंबर पर वजन मापने वाले कांटे की आवश्यकता पड़ती है। चलिए तो हम इतना जान चुके हैं कि आपको बीस inch आटा चक्की लगवाने के लिए कौन-कौन से सामान की आवश्यकता पड़ती है। अब हम ये जानते हैं अगर आप ये आटा चक्की बिजनेस के लिए लेना चाहते हैं तो आपको किसी व्यक्ति का गेहूँ तोलने के लिए आपको वजन मापने वाले कांटे की आवश्यकता पड़ती है। अगर आप ये आटा चक्की बिजनेस के लिए ले-, नहीं लेना चाहते हैं तो आपको वजन मापने वाले कांटे की कोई आवश्यकता नहीं पड़ती है। चलिए तो हम जानते हैं कि आपको 20 inch आटा चक्की चलाने के लिए कितने hpमोटर की आवश्यकता पड़ती है। 20 inch आटा चक्की चलाने के लिए आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की बारह point five H P three phase motor की आवश्यकता पड़ती है, जो आप चौदह सौ चालीस आर पी एम में ले सकते हैं। चलिए तो हम जानते हैं कि 20 inch आटा चक्की आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की आटा चक्की मार्केट में कितने रुपए की पड़ेगी। आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की आटा चक्की मार्केट में अट्ठाईस से उनतीस हज़ार रुपये के लगभग देखने को मिल जाएगी। चलिए तो हम जानते हैं कि आपको बारह point five H P three phase motor मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की मोटर मार्केट में कितने रुपए की पड़ेगी। आपको बारह point five H P three phase motor मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की चौदह सौ चालीस आर पी एम में आपको मार्केट में बत्तीस से तैंतीस हज़ार रुपये के लगभग देखने को मिल जाएगी। चलिए तो हम जानते हैं कि आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की चक्की बेल्ट मार्केट में कितने रुपए के पड़ेंगे। आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की चक्की बेल्ट जो कभी टूटे ना, वो आपको मार्केट में पाँच सौ रुपये के लगभग देखने को मिल जाएंगे। चलिए तो हम जानते हैं कि मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की वायर आपको मार्केट में कितने रुपए की पड़ेगी। चलिए तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि थ्री फेस कनेक्शन हर व्यक्ति के घर में नहीं होता है, इसलिए आपको अधिक से अधिक वायर की आवश्यकता पड़ती है। तो चलिए हम जानते हैं कि सौ मीटर आपको वायर मार्केट में कितने रुपए की पड़ेगी। अगर आपके घर में थ्री फेस कनेक्शन है तो आपको अधिक से अधिक वायर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो हम आपको सौ मीटर वायर की price बताएंगे, तो आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि सौ मीटर वायर की price हम टोटल price में जोड़ेंगे। चलिए तो अब हम जानते हैं कि आपको सौ मीटर वायर मार्केट में कितने रुपए की पड़ेगी। मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की वायर आपको सौ मीटर वायर मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी की वायर तीन हज़ार रुपये के लगभग देखने को मिल जाएगी। चलिए तो हम जानते हैं कि आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी का स्टार्टर मार्केट में कितने रुपए का पड़ेगा। बारह point five H P three phase motor के लिए आपको मजबूत स्टार्टर पच्चीस सौ रुपये के लगभग देखने को मिल जाएगा। चलिए तो हम जानते हैं कि आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी का वजन मापने वाला कांटा मार्केट में कितने रुपए का पड़ेगा। आपको मजबूत और एक अच्छी क्वालिटी का वजन मापने वाला कांटा मार्केट में छः हज़ार रुपये के लगभग देखने को मिल जाएगा, जिसकी कैपेसिटी सौ के जी वजन मापने की होती है। चलिए तो हम जानते हैं कि बीस इंच आटा चक्की एक घंटे में कितना आटा निकालती है। बीस इंच आटा चक्की बारह point five H P three phase motor पर एक घंटे में एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के जी आटा निकाल के देती है। चलिए तो हम जानते हैं कि बीस इंच आटा चक्की एक घंटे में कितनी बिजली खर्च करती है। बीस इंच आटा चक्की बारह point five H P three phase motor पर एक घंटे में पाँच से छः यूनिट बिजली खर्च करती है। चलिए तो हम जानते हैं कि बीस इंच आटा चक्की आपको बिजनेस के लिए लेना चाहिए या नहीं। बीस इंच आटा चक्की आप बिजनेस के लिए बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि यह बिजनेस के लिए काफ़ी अच्छी आटा चक्की मानी जाती है, क्योंकि यह कम से कम समय में अधिक से अधिक आटा निकाल के देती है, जिसके कारण कि आप अधिक से अधिक मुनाफा कमा सकते हैं। चलिए तो हम जानते हैं कि बीस इंच आटा चक्की लगवाने में आपका टोटल कुल कितना खर्च आएगा। बीस इंच आटा चक्की लगवाने के लिए आपको जितने सामान की आवश्यकता पड़ती है वह सभी सामान की price ये रही आपके सामने। बीस इंच आटा चक्की लगवाने के लिए आपका टोटल खर्च आएगा चौहत्तर हज़ार रुपये। यह टोटल price आपके एरिया के अकॉर्डिंग थोड़ा कम या ज़्यादा हो सकता है। हमने आपको जो भी सामान बताया हुआ है वह सब अच्छी क्वालिटी का सामान है, इसलिए आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर ये सामान आप अपनी आटा चक्की में लगाते हैं तो आपको पाँच से दस साल अपनी आटा चक्की की तरफ देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करें।